My dear students, welcome back to my channel. आज आपको इस वीडियो में कक्षा दस गणित अध्याय दो बहुपद के बारे में चर्चा करेंगे, जो हमारे नए प्रकाशन बालाजी अध्याय दो विविध प्रश्नावली पांचवा प्रश्न देखेंगे इसमें। इसके पहले वीडियो में हमने जो है चार प्रश्नों तक किया है और इस वीडियो में हम लोग पाँच छः सात प्रश्नों को करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं, प्रश्न नंबर पांचवा है, यदि अल्फा व बीटा बहुपद एक्स स्क्वायर धन चार एक्स धन तीन के मूल हों तो वह द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके मूल alpha plus one plus alpha बटे बीटा तथा वन प्लस बीटा बटे अल्फा है। ठीक है, और हमें इसकी सहायता से द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। और द्विघात बहुपद के लिए आपको जानकारी होना चाहिए, द्विघात जब भी बहुपद निकालना हो तो मूलों का ज्ञात होना जरूरी है। फिर उसके बाद हम लोग मूल का योगफल और गुणनफल निकालते हैं और फिर हम लोग उस बहुपद में रखते हैं। तो यहाँ पे जो है एक बहुपद हमें दिया गया है जिसके मूल अल्फा व बीटा है। ठीक है, तो ये जो है आपके रियल मूल नहीं है, अल्फा बीटा का कोई तो मान होना चाहिए। तो जो दिया गया मूल है इसको हम लोग, इससे हम लोग रियल मूल निकालेंगे। ठीक है, लिखेंगे चूँकि जो दिया गया है एक्स स्क्वायर धन चार एक्स धन तीन, ठीक है, के मूल क्या क्या है, अल्फा बीटा दिए, अल्फा एवं बीटा है। ठीक है, ये दो मूल दिए गए हैं। तो इसको क्या करेंगे, इसकी तुलना हम लोग व्यापक रूप से कर लेंगे। लिख सकते हैं आप कि तुलना किससे करेंगे, द्विघात समय बहुपद के व्यापक रूप से एक्स स्क्वायर धन बी एक्स धन सी से करने पर। जब आप तुलना करेंगे तो आपको ए बी सी के मान प्राप्त होंगे। ए का मान जो एक्स स्क्वायर गुणांक है वो होता है तो यहाँ एक हो जाएगा। बी का मान एक्स का गुणांक बी होता है तो एक्स का गुणांक आपका चार है, बी का मान हो जाएगा। और सी है अचर पद आपका तीन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से मिल गया। अब क्या करेंगे, इससे हम लोग मान निकालेंगे। अब देखें इस पर क्या करेंगे हम लोग, मूलों का योगफल और गुणनफल का फार्मूला लगा लेंगे। ठीक है, लिखेंगे चूंकि मूलों का योग, मूलों का एक फार्मूला क्या होता है, होता है मूल, अगर एक मूल हमारा अल्फा है दूसरा मूल बीटा है तो इनका योगफल होता है माइनस बी अपान ए। ठीक है, और माइनस बी का मान आप तो जान ही गए होंगे, माइनस अब बी का मान है चार तो माइनस चार हो जाएगा बटे एक, तो चार बटे एक अर्थात माइनस चार हो जाएगा। ये अल्फा प्लस बीटा का मान निकला। फिर लिखेंगे अब मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल अगर मूल अल्फ़ा है और बीटा है तो इसका गुणनफल अल्फ़ा इंटू बीटा हो जाएगा और इनका सूत्र होता है सी बटे ए, ठीक है। और सी का मान कितना है, तीन है, और बटे ए का मान एक है, तो तीन बटे एक अर्थात तीन हो जाएगा। इसकी आवश्यकता भी पड़ेगी आपको, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो द्विघात बहुपद दिया गया है, जो दूसरा जिसका हमें ज्ञात करना है उसके मूल दिए गए हैं। लिखेंगे चूंकि द्विघात बहुपद, ठीक है, द्विघात बहुपद क्या है आपका नहीं पता है, उसको एफ एक्स मान लीजिए जो आपको निकालना है। के मूल जो नया द्विघात बहुपद है उसके मूल क्या किया है, दिए गया है one plus alpha by beta तथा या एवं one plus beta by alpha है, ठीक है। ये मूल दिए गए हैं। और फिर क्या करेंगे, इस मूल पर हम लोग मूलों का योगफल और गुणनफल निकालेंगे। जब तक आप मूलों का योगफल गुणनफल नहीं निकालेंगे तब तक आप लोग बहुपद नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है। फिर क्या करेंगे, अब लिखेंगे मूलों का योगफल, जैसे वहाँ की वैसे यहाँ भी करना है। वहाँ तो बहुपद दिया गया था, यहाँ बहुपद नहीं दिया गया है। अब मूलों का योगफल, ठीक है, चूँकि अगर इसके भी मूल दिए गए हैं तो इनको हम जोड़ेंगे तो क्या होगा, मूलों का योगफल, ये दो मूल दिए गए हैं इनको जोड़िए तो होगा one plus alpha by beta, ये पहला मूल है, और दूसरा मूल इसको जोड़ लेंगे one plus beta by alpha. इसको क्या करेंगे, जोड़ लेंगे तो आप इस तरह भी कर सकते हैं, इनका एलसीएम ले लेंगे तो इस तरह। अब यहाँ एक एक दो है, ठीक है, तो यहाँ से हम इसको इस तरह करेंगे, अल्फा बटे बीटा प्लस बीटा बटे अल्फा कर लें, और यहाँ एक एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। अब करना क्या है, इसका एलसीएम ले लीजिए, अल्फा बीटा का एलसीएम अल्फा बीटा होगा, बीटा का बीटा से भाग देंगे तो अल्फा आएगा, अल्फा स्क्वायर हो जाएगा, और प्लस अल्फा का अल्फा में भाग देंगे तो कट जाएगा तो बीटा स्क्वायर हो जाएगा, और प्लस आपका यहाँ भी इसका हर एक है तो एक का गुणा अल्फा बीटा में करेंगे तो टू अल्फा बीटा होगा, टू अल्फा इंटू बीटा। आप ध्यान देंगे तो यह किसका फार्मूला है, ए स्क्वायर धन बी स्क्वायर धन टू ए बी, आपको पता होना चाहिए ए स्क्वायर धन बी स्क्वायर धन टू ए बी, यह ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो ए प्लस बी यानी अल्फा प्लस बीटा का आप होल स्क्वायर कर दीजिए, बटे हो जाए अल्फा बीटा, ठीक है, इसको रख लीजिए। अब यहाँ इसकी आवश्यकता भी पड़ेगी। अब देखिए आपको पता है अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा का मान, ठीक है, आपको पता है, आप वहाँ से हमें इसको आप चाहें तो समीकरण एक मान सकते हैं, मूलों का योगफल, ठीक है, इसको आप समीकरण एक मान लीजिए चाहें तो, और जो गुणनफल इसको दो मान लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे आप उस मान को पुट कर दीजिए, चूँकि अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ पे आप लिखें यहाँ समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से। अब चाहें तो उसको रख सकते हैं क्योंकि इसको सॉल्व करना जरूरी है। अल्फा प्लस बीटा ये दो मूल हैं तो अल्फा प्लस बीटा का मान आप लोग निकाल चुके हैं। देखिए मूलों का अल्फा प्लस बीटा का मान है माइनस चार, तो यहाँ आपका हो जाएगा माइनस चार, ठीक है। स्क्वायर है तो उसको स्क्वायर कर दीजिए बटे अल्फा इंटू बीटा, मूलों का गुणनफल है तीन, तो यहाँ तीन कर देंगे, ठीक है। चूँकि स्क्वायर ऊपर है नीचे नहीं है तो इस चीज़ का ध्यान देंगे। माइनस चार का वर्ग हो जाएगा प्लस सोलह और बटे तीन हो जाएगा, क्योंकि तीन पे वर्ग नहीं है। ये मूलों का योगफल हो गया। जिस प्रकार मूलों का योगफल लगाए हैं उसी प्रकार यहाँ पे लिखेंगे अब मूलों का गुणनफल, ठीक है, मूलों का गुणनफल बराबर कर देंगे। दो मूल दिए गए हैं, कौन कौन से मूल हैं, वन प्लस अल्फा बटे बीटा, वन प्लस अल्फा बटे बीटा, ठीक है। अब गुणनफल करेंगे तो गुणा हो जाएगा इस तरह, वन प्लस यहाँ दूसरा है बीटा बटे अल्फा। यहाँ पे इसको थोड़ा सा और बराबर करके हल करेंगे तो क्या होगा, इसका गुणा करा दीजिए, वन का गुणा वन में करेंगे वन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, वन स्क्वायर का गुणा एक होगा, वन का बीटा में गुणा करेंगे तो बीटा हो जाएगा, ये तो वन का काम हो गया। अब यहाँ देखें इस अल्फा का, देखिए अल्फा या करने अल्फा हो जाएगा, अब प्लस अल्फा का बीटा में होगा तो अल्फा बीटा हो जाएगा, और नीचे क्या होगा, नीचे गुणा बीटा अल्फा तो अल्फा बीटा हो जाएगा, ठीक है। इसको देख लीजिए, थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिए यहाँ, क्योंकि इसका भिन्न कंप्लीट नहीं है, इसको थोड़ा सा आप सॉल्व कर लेंगे तब कंप्लीट कीजिए, यहाँ से ये चीज़ें गलत हो जाएंगी, ठीक है। अब इसको करना क्या है, देखिए पहले इसको आप लोग गुणा कर लीजिए इस तरह से, बीटा या करने बीटा, अब प्लस हो जाएगा अल्फा, ठीक है, अब पूरी बटे हो जाएगा बीटा, एक ब्रैकेट में हो जाएगा और दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा अल्फा करने alpha plus beta, alpha plus beta और बटे हो जाएगा अल्फा, कुछ इस तरह से कर लीजिए, देख लीजिए। अब गुणा कर दीजिए, बीटा का अल्फा गुणा करेंगे तो अल्फा बीटा हो जाएगा, अब बीटा का बीटा गुणा करेंगे तो बीटा स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए अल्फा का अल्फा हम करेंगे अल्फा स्क्वायर हो जाएगा, प्लस अल्फा का बीटा में गुणा करेंगे अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा, बटे बीटा का अल्फा में तो अल्फा इंटू बीटा, कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब इसको व्यवस्थित कर दीजिए, व्यवस्थित करेंगे तो alpha square plus beta square हो जाएगा, alpha square plus beta square. अब एक अल्फा बीटा एक अल्फा बीटा तो हो जाएगा टू अल्फा बीटा बटे अल्फा इंटू बीटा। फिर उसी का फार्मूला बन गया, या ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया, क्या बन गया, ए स्क्वायर धन बी स्क्वायर धन two A B, A plus B यानी अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर बन गया, बटे अल्फा बीटा। और यही चीज़ आप लोग इसमें योगफल में भी लगाए थे, वही चीज़ आ गया सेम। अल्फा प्लस बीटा का मान, अल्फा प्लस बीटा का मान माइनस चार है, माइनस चार का स्क्वायर हो जाएगा, और अल्फा इंटू बीटा का मान तीन है, तीनों का हो जाएगा। तो चार का स्क्वायर सोलह और तीन का वर्ग तो होना नहीं है क्योंकि तीन पे वर्ग नहीं है, तो ये सोलह बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ मूल गुणनफल। अब हमें क्या करना है, हमें तो मेन मकसद था द्विघात बहुपद, तो द्विघात बहुपद निकालने के लिए मूलों को जोड़ना जरूरी है और इनका गुणनफल लिखेंगे लास्ट में। अब आ, अब हमारा आंसर आ जाएगा। अब द्विघाती बहुपद, द्विघाती बहुपद का फार्मूला क्या होता है जानते ही हैं, x square minus alpha plus beta यानी मूलों का योगफल इंटू एक्स और प्लस अल्फा इंटू बीटा यानी मूलों का गुणनफल। द्विघात बहुपद निकालने का ये व्यापक रूप है। अब जो मान आप लोग प्राप्त किए उसको रख लें, एक्स स्क्वायर ऐसे रह देंगे, अल्फा प्लस बीटा यानी मूलों का योगफल, आप दो मूल जोड़े हैं, इसका योगफल कितना आया है देखें। यहाँ भी आप लोग अल्फा प्लस बीटा का मान निकालें, लेकिन यह मान इसमें नहीं रखना है क्योंकि आपको वह मान रखना है जिसके मूल दिए गए हों, उन मूलों की सहायता से द्विघात बहुपद। तो हमें जो द्विघात बहुपद हम लोग निकाल रहे हैं उसके मूल तो अल्फा प्लस बीटा थी, तो अल्फा प्लस बीटा की मदद से जो आप आंसर मूल निकाले हैं वह मूलों का योगफल होगा, ना कि ए। ए अगर रख देंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमें जो बहुपद निकालना था उसके मूल ऑलरेडी दे चुके हैं और उसी मूलों का ही मान हम रखना है। तो यहाँ अल्फा प्लस बीटा यानी मूलों का योगफल, तो मूलों का योगफल देखें आप, जो मूलों का योगफल था, जो मूल दिया गया था, इसके योगफल क्या आ गए हैं सोलह बटे तीन, तो यहाँ पे मूलों का योगफल होगा सोलह बटे तीन एक्स हो जाएगा। अब प्लस अल्फा इंटू बीटा, तो मूलों का गुणनफल क्या हुआ सोलह बटे तीन, इसका भी जब आप लोग इसको सही करेंगे व्यवस्थित तो कुछ इस तरह से होगा। एलसीएम तीन है, तीन से गुणा करा दीजिए, तीन का एक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे तो तीन एक्स स्क्वायर, और सोलह एक्स हो जाएगा और प्लस सोलह हो जाएगा और नीचे आपका तीन हट जाएगा, यही आपका हो जाएगा द्विघात बहुपद। ठीक है, हम लोग यहाँ पे alpha plus beta alpha into beta का मान निकाले हैं, ठीक है, क्योंकि इसका भी उसमें रोल है। जब इसको हम लोग हल करेंगे तो यहाँ भी alpha plus beta alpha into beta आएगा, तो उसका मान हम लोग क्या रखेंगे, तो इसीलिए हम लोग इस दिए गए बहुपद का मूल निकाल दिए हैं और वही मान हम उसको पुट कर दिए हैं। आइए छठवां प्रश्न देखते हैं। जांचिए कि तीन कामा माइनस दो कामा एक त्रिघात बहुपद f x x cube minus two x square minus पाँच एक्स प्लस छः की मूल हैं। मूलों तथा गुणांकों में संबंधों का सत्यापन भी कीजिए। ऐसे प्रश्न एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। यह त्रिघात बहुपद है और जिसके मूल दिए गए हैं, ठीक है, त्रिघात बहुपद के मूल दिए गए हैं, तो बहुपद के जब मूल दिए गए हैं तो इन मूलों को जोड़ेंगे और इसके गुणांकों को प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखें जो बहुपद है इसकी तुलना आप कीजिए थोड़ा सा।
लिखेंगे दिए गए बहुपद क्या है, एफ एक्स बराबर x cube minus two x square minus पाँच एक्स धन छः की तुलना किससे करेंगे, त्रिघात बहुपद के व्यापक रूप से। त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होगा, ए एक्स क्यूब धन बी एक्स स्क्वायर धन सी एक्स प्लस डी से करने पर, ठीक है, सी करने पर, क्योंकि इनके मानों की आवश्यकता पड़ेगी। करेंगे तो क्या होगा, ए का मान क्या होगा, एक्स क्यूब का गुणांक एक होता है तो एक्स क्यूब का गुणांक एक है और एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये आपका बी है, बी का मान क्या होता है, बी का मान एक्स स्क्वायर गुणांक होता है, एक्स स्क्वायर गुणांक है माइनस दो, और सी क्या है, एक्स का गुणांक, तो एक्स का गुणांक आपका माइनस पाँच है, सी बराबर माइनस पाँच, और जो डी है वो अचर पद है तो डी का मान हो जाएगा छः, वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब हम लोग मूलों के गुणांक और शून्यक में संबंध दिखाएंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, दर्शाएंगे। अब अब मूलों का योगफल, देखिए तीन त्रिघाती बहुपद है तो उसके तीन मूल होंगे। मान लीजिए ये अल्फा बीटा गामा है, ठीक है। मूलों का योगफल, मूल क्या क्या है, alpha plus beta plus gamma, तीन मूल है तो इसके तीन होंगे, ठीक है। अब इनको जोड़ेंगे, ठीक है, इनको जोड़ेंगे और alpha into alpha plus beta plus gamma, ये तो मूल हो गए। और इसका फार्मूला आपको पता है कि माइनस बी अपान ए होता है, मूलों का योगफल माइनस बी अपान ए होता है, ठीक है। और माइनस बी क्या है, माइनस बी आपका जो है एक्स स्क्वायर गुणांक है, आप लिख सकते हैं यहाँ पे x square minus x square का गुणांक है, होता है। और जो ए है वो एक्स क्यूब का गुणांक होता है। यही इसमें संबंध है, मूलों के योगफल और गुणांक में संबंध होता है कि अगर तीनों मूल हम जोड़ते हैं तो उसके गुणांक में अगर दोनों पक्ष बराबर हैं तो सत्य है, ठीक है। अब क्या करना है, मूल दिए दिए मूल दिए गए इसको जोड़िए, देखिए मूलों का योगफल इसके बराबर आ रहा है कि नहीं। तो पहला मूल अल्फा को अगर मान लीजिए तीन है तो यहाँ तीन हो जाएगा, प्लस बीटा को मान माइनस दो रख रहे हैं तो यहाँ माइनस दो हो जाएगा, गामा का मान एक है तो एक रख रहा हूँ, और जो माइनस बी अपान है वही आपका एक्स स्क्वायर बटे एक्स क्यूब का गुणांक है, सेम चीज़ ही। अब देखें माइनस लगा दी फार्मूले में है एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक आप देख रहे हैं, एक्स गुणांक माइनस दो है, माइनस दो है, बटे एक्स क्यूब का गुणांक, तो एक्स क्यूब का गुणांक एक है। तो इसको जोड़ेंगे तो तीन माइनस क्या होगा, प्लस माइनस का गुणा माइनस होगा दो प्लस वन बटे माइनस माइनस प्लस दो बटे एक हो जाएगा, और तीन में से दो गया एक होगा, एक प्लस एक दो हो जाएगा, तो दो बराबर दो, ठीक है। यहाँ देख रहे हैं कि एल एच एस बराबर R H S, L H S बराबर आर एच एस, ये सिद्ध हो गया। अभी हम लोग सिर्फ मूलों का योगफल लगाए हैं, अब क्या करेंगे, मूलों का गुणनफल लगाएंगे। एक फार्मूला और होता है, मूलों के गुणनफल, दो मूलों के गुणनफल का योग होता है alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ये होता है, जिसका फार्मूला होता है सी बटे ए, तो इसको बोलते हैं सी बटे ए। और सी बटे ए को अगर देखें गुणांक के रूप में तो सी, सी किसका गुणांक है, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं सी जो है यहाँ पे सी एक्स का गुणांक होता है, ठीक है, लिख सकते हैं एक्स का गुणांक। और ए क्या होता है, ए है एक्स क्यूब का गुणांक, वही मान पुट कर दीजिए। अल्फा का मान, अल्फा है पहला मूल तीन गुणे बीटा का मान माइनस दो है दूसरा मूल, प्लस बीटा का मान माइनस दो है और गामा का मान एक है, और गामा का मान एक है और अल्फा का मान कितना हो जाएगा, पहला मूल तीन है, ठीक है। अब एक्स का गुणांक क्या है, एक्स का गुणांक आप देख सकते हैं, एक्स का गुणांक मान रख दीजिए, एक्स का गुणांक है आपका माइनस पाँच, यहाँ पे माइनस पाँच कर दीजिए, और एक्स क्यूब का गुणांक आपका एक है, ठीक है, इसको सॉल्व कर लीजिए, तीन दूनी माइनस छः हो जाएगा और प्लस माइनस माइनस दो का नम दो और प्लस तीन का नम तीन बराबर माइनस पाँच बटे एक अर्थात माइनस पाँच, अब माइनस छः माइनस दो माइनस आठ हो जाएगा और प्लस तीन बराबर माइनस पाँच, तो ये भी आठ में से तीन जाएगा तो माइनस पाँच बराबर माइनस पाँच। तो यहाँ भी हम देखने को पा रहे हैं कि एल एच एस बराबर एल एच एस बराबर आर एच एस आ गया, यानी मूलों का जो योगफल है वो उसके गुणांक में बराबर मैच कर रहा है। अब एक और रह गया है, यहाँ भी इसको मैं दिखा दे रहा हूँ लास्ट में। अब मूलों का गुणनफल, मूलों का गुणनफल, यहाँ पे मूलों का गुणनफल होगा माइनस डी अपान ए, ठीक है। अगर गुणांक के रूप में इसको लिखें तो माइनस डी, डी क्या है, अचर पद है, माइनस अचर पद अब बटे ए क्या है, एक्स क्यूब का गुणांक, एक्स क्यूब का गुणांक।
चलिए देखिए मूलों का गुणनफल, अगर एक मूल आपका अल्फा है, ठीक है, तो अल्फा का मान आप लोग रखें तीन, और गुणे दूसरा मूल बीटा तो उसका है माइनस दो, और तीसरा है गामा एक है। आप प्रश्न में देख सकते हैं वहाँ दिया गया है। अब यहाँ पे देखिए माइनस अचर पद, अचर पद में क्या है ए डी, डी का मान कितना दिया है आपको, तो माइनस छः देख रहे हैं। और एक क्या है एक्स क्यूब का गुणांक आपका ए है, एक हो जाएगा, तो तीन दूनी छः माइनस छः बराबर माइनस छः। यहाँ भी देखने को मिल रहा है कि L H S left hand side equal right hand side. तो तीनों रूपों में हम देखें, अगर आप इसको अलग अलग समीकरण मान लें तो समीकरण एक, समीकरण दो और समीकरण तीन से जो है तीनों के मान जो है left hand side right hand side के बराबर आ गया। अतः मूलों और गुणांकों में संबंध का सत्यापन हो गया। ठीक है, तो आप लोग लिख सकते हैं इसलिए हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड जो लोग सत्य करना चाहते हैं सत्यापित वो हो गया है। अगर हम लोग मूल का गुणा जोड़ करते हैं तो उसके गुणांक से संबंध रखता है। आइए इस प्रश्नावली का अंतिम सवाल, यदि under root two and minus under root two बहुपद एक्स क्यूब धन पाँच एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस सात के मूल हैं तो इसके सभी मूल ज्ञात करें। तो आपको ध्यान रखना चाहिए जितना अधिक पावर होगा, सॉरी जितना पावर होगा उतने ही मूल निकलेंगे। बहुपद की अधिकतम घात देख रहे हैं, बहुपद की अधिकतम घात तीन है तो इसके मूल निकलेंगे तीन। और चूँकि कितने मूल दे दिए गए हैं, दो, दो मूल दे दिया गया है, इसका मतलब है कि एक ही मूल और रहना निकालना शेष। ठीक है, तो लिखेंगे आप लोग चूंकि बहुपद एक्स क्यूब प्लस पाँच x square minus two x और माइनस टेन की मूल क्या है, त्रिघात बहुपद है तो इसके मूल तीन होंगे, अल्फा बीटा एवं गामा है। ठीक है, क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि त्रिघात बहुपद है, तीन मूल होगा। जहां आप क्या कर सकते हैं, दो मूल दिया गया है उस मूल का नाम अल्फा बीटा देते हैं, जहां अल्फा का मान आप लोग रख दें दो और बीटा का मान रख लें माइनस दो। ठीक है, और गामा का मान आपको नहीं पता है, वैसे ही रहने दीजिए। अब क्या करना है, मूल दे दिए गए हैं तो मूलों का योगफल लगा दीजिए। ठीक है, इसके दो तरीके से है, लेकिन एक तरीके, एक तरीका तो थोड़ा बड़ा है, लेकिन एक तरीका बहुत आसान है, छोटा है, इसलिए इसको बता रहे हैं। अब क्या करेंगे आप लोग मूलों का, क्योंकि आपको तीसरे मूल से मतलब है, किसी भी पैटर्न पे लागू कर दें। अब मूलों का योगफल लगा दीजिए। ठीक है, मूलों का योगफल होता है माइनस बी अपान ए होता है। ठीक, चलिए अब मूलों का योगफल लगा दें, एक मूल अल्फा है, बीटा है, अब प्लस गामा है, इसका मान है माइनस बी अपान ए होता है, ठीक है। आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं। अब अल्फा का मान आप लिखें, लिख लें इसको, अंडर रूट टू है, अब प्लस, अब प्लस और यहाँ माइनस चाहें तो आप इसको डायरेक्ट ही माइनस कर दें, बीटा का मान अंडर रूट टू है, अब प्लस गामा का मान, गामा तीसरा मूल है, माइनस बी। अब यहाँ पे देखिए माइनस बी का मान क्या होगा, हमने उस चीज़ को नहीं लिखा है, तो माइनस बी क्या होता है, तो यहाँ देखिए यह ए होता है, ए बी होता है, ए सी होता है, ए डी होता है, ठीक है। A B C D, X cube का गुणांक ए, एक्स स्क्वायर का गुणांक बी, एक्स का गुणांक सी और डी अचर पद है, ठीक है। उस चीज़ को हमने लिखना भूल गया है, लेकिन आप लोग इस फार्मूले में लिख, इसको देख सकते हैं। माइनस बी तो हो जाएगा माइनस पाँच, और ए माने एक्स क्यूब का गुणांक माने एक हो जाएगा, यह माइनस से प्लस से कैंसिल हो जाएगा दोनों, और गामा का मान हो जाएगा आपका पाँच बटे एक अर्थात माइनस पाँच। यही आपका आ जाएगा तीसरा मूल, क्योंकि दो मूल ऑलरेडी दिया गया था, तीसरा मूल निकाल देना है, ठीक है। अतः आप लिख सकते हैं बहुपद एक्स क्यूब प्लस पाँच x square minus two x minus दस के मूल कौन कौन से मूल हैं, दो मूल तो पहले दिया गया था, under root two minus under root two एवं माइनस पाँच है, यही आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। आप चाहें तो इसको यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए की तुलना करा दे रहा हूँ, जो बहुपद की तुलना है किससे करूँगा, इसके व्यापक रूप से ए एक्स क्यूब धन बी एक्स स्क्वायर धन सी एक्स धन डी से करने पर, ठीक है। ऐसा करेंगे तो ए बी सी डी का मान निकलेगा। एक्स क्यूब का गुणांक ए है, ए का मान हो जाएगा एक, एक्स स्क्वायर गुणांक है पाँच तो बी का मान हो जाएगा आपका पाँच, और एक्स का गुणांक है सी तो एक्स का गुणांक माइनस दो देख रहे हैं, और डी क्या अचर पद है तो माइनस दस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप लोग इस चीज़ को लिख सकते हैं और वही चीज़ आप रख लेंगे। तो इस तरह से जो है आपका प्रश्नावली, विविध प्रश्नावली कंप्लीट हुआ। और अब हम लोग जो है नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे जिसमें दो चार रैखिक समीकरण है और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर वह भी है, उससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया तो उसको लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, ताकि आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहें। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.